टीम इंडिया ने अब तक बेहतर प्रदर्शन किया है और काफी शानदार प्लेइंग 11 की टीम के साथ ये प्रदर्शन किया गया है। ऐसे में आपको बता दें कि खबरें सामने आ रही हैं कि इस प्लेइंग टीम में बदलाव किया जा सकता है। दरअसल टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप 2023 में खेले अब तक के अपने सारे मुकाबलों में जीत हासिल की है, लेकिन उसके बावजूद टीम इंडिया के प्लेइंग 11 में केएल राहुल और सूर्य कुमार यादव यानी कि दो ऐसे खिलाड़ी मौजूद हैं जिन्होंने अब तक वर्ल्ड कप में खेले किसी भी मुकाबले में टीम इंडिया के लिए मैच विनिंग पारी नहीं खेली है। ऐसे में सूर्य कुमार यादव ने अब तक खेले चार मुकाबलों में इक्कीस दशमलव दो पांच की औसत से पिचासी रन बनाए हैं। वहीं पर अगर केएल राहुल की बात करें तो उन्होंने अब तक वर्ल्ड कप 2023 में खेले आठ मुकाबलों में से टीम इंडिया के लिए 245 ही रन बनाए हैं। इन दोनों ही भारतीय खिलाड़ियों के प्रदर्शन को देखते हुए कप्तान रोहित शर्मा इन्हें नीदरलैंड के खिलाफ होने वाले वर्ल्ड कप मुकाबले के प्लेइंग 11 से बाहर भी कर सकते हैं। ईशान और शार्दुल ठाकुर को मिल सकता है टीम में मौका, यानी कि इन दोनों के ही जगह पर ईशान और ठाकुर को जो है मौका मिलेगा। खासतौर से कप्तान रोहित शर्मा नीदरलैंड के खिलाफ होने वाले वर्ल्ड कप मुकाबले के प्लेइंग 11 में ईशान किशन और शार्दुल ठाकुर को प्लेइंग 11 में शामिल होने का मौका नहीं भी दे सकते हैं, तो उनकी जगह पर प्लेइंग 11 में शार्दुल ठाकुर और ईशान किशन को खेलने का मौका मिल सकता है। आपको बता दें कि ईशान किशन ने अब तक वर्ल्ड कप के टीम इंडिया के मुकाबले में जो दो पारी खेली है उनमें शार्दुल ठाकुर ने अब तक वर्ल्ड कप 2023 में टीम इंडिया के लिए तीन मुकाबले खेले हैं। वहीं पर नीदरलैंड के खिलाफ संभावित टीम इंडिया रोहित शर्मा यानी कि कप्तान और उसके अलावा शुभमन गिल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, ईशान किशन यानी कि जो विकेट कीपर है, इसके अलावा शार्दुल ठाकुर, रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी, कुलदीप यादव, जसप्रीत बुमराह और मोहम्मद सिराज जो हैं वो शामिल हैं। यानी कि जानकारी के अनुसार टीम इंडिया ने नीदरलैंड के खिलाफ अपनी प्लेइंग 11 की अनौपचारिक तौर से घोषणा कर दी है, जिसमें कि नाम जो है फेरबदल किए गए हैं। ऐसी जानकारी भी निकलकर सामने आ रही है कि नीदरलैंड के खिलाफ होने वाले इस मुकाबले में राहुल और सूर्य कुमार यादव को प्लेइंग 11 से बाहर किया जा सकता है, क्योंकि उन्होंने अभी पारी जो है वो रनिंग को लेकर नहीं खेली है, यानी कि जीतती हुई पारी को नहीं खेला है, तो उनकी जगह पर इन दो भारतीय खिलाड़ियों को प्लेइंग 11 में शामिल होने का मौका मिल सकता है। अब ये देखना होगा कि आखिर प्लेइंग 11 टीम में बदलाव के बाद क्या मैच में कोई बदलाव देखने को मिलेगा या जिस तरीके से लगातार विनिंग तौर पर भारतीय टीम खेल रही है उसी तरीके का मुकाबला आगे भी होने वाला है।